इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास एर्थ हिंदी की बुका चाप्टर फूर दीवानों की हस्ती हम दीवानों की क्या हस्ती हैं आज यहां कल वहां चले मस्ती का आलम साथ चला हम धूर धड़ाते जहां चले तो देखिए इसका क्या मतलब है तो दीवाने उन्हें कहते हैं जो हर हाल में खुश रहते हैं हर हाल में मस रहते हैं सुखो, दुखो, इन चीज़ों का उन पर कोई बहुत जादा असन नहीं पड़ता है प्रभाव नहीं पड़ता और वो प्रेस النट में जीते हैं जो आज चल रहा है उसमें वो जीते हैं फ्यूचर में क्या होगा पास्ट में क्या हुआ उसके बारे में वो जाता नहीं जोचते दिवानों की कोई हस्ती नहीं होती इसका ये मतलब है कि उन्हें किसी चीज़ का कोई भी खमंड नहीं होता है जाहे वो करीब है तो उन्हें ये नहीं लगेगा कि उनके पास कोई चीज़ क्यों नहीं है अगर वो बहुत ज़दा अमीर है तो मतलब उनको उस बात का भी कोई ख़वन्ड नहीं होगा वो हमेशा मस्ती के आलम में रहते हैं मतलब हमेशा खुश रहते हैं और जहां भी वो होते हैं गम को बिल्कुल एकदम उड़ा देते हैं गम को बिल्कुल गायब कर देते हैं और जिस ज़गे रहते हैं वो एकदम हमेशा मस्त और हमेशा खुश रहते हैं आए बनकर उल्लास अभी आसू बनकर बह चले अभी सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहां चले तो इसका मतलब है कि जो दिवाने हैं वो किसी भी जगह पर जाते हैं तो उल्लास की थरा सब को जोश का संचार करते हैं मतलब कुछ उक होते हैं ना वो लोग हमेशा मस्त रहते हैं और वो जिस जगह होते हैं कि ऐसा बोलते हैं कि पार्टी की चान तो कुछ लोग हमेशा बहुता चेरफुल रहते हैं जहां वो होते हैं वहां आसपात सारे लोग काफी ज़दा खुश होते हैं क्योंकि वो खुद करते रहे जाते हैं उनके चले जाने का मतलब जैसे कि वो लोग कहीं किसी जगह से जाते हैं तो दूसरी लोग तो आसुम हाते हैं उनके जाने का मतलब जहां से भी यह दिवाने निकलते हैं और दूसरों के जिदगी पर इतना ज्यादा प्रभाफ चोड़ते हैं कि इनके जान ना है बस इसलिए चले जग से उसका कुछ लिए चले जग को अपना कुछ दिये चले तो देखिए जो दिवाने होते हैं उनका जो काम होता है वो हमेशा चलते रहना होता है चाहे दिशा कोई भी हो चलते रहना ही उनके जिन्दगी का नाम है उनके जिन्दगी का काम है जो अ उनकी जिन्दगी में कभी भी कोई, मतलब एक तरह से रुकावट नहीं होती है, वो रुकते नहीं है, पूर्ण विराम तो मतलब उनकी जिन्दगी में कभी लगता ही नहीं है, उनका एक ही काम होता है, चलते रहना, चलते रहना, खुशियां बाटते रहना, जग तो उसका कुछ दिये चले मतलब वो हमेशा घूमते रहते हैं चलते रहते हैं मस्ती में दुनिया को देते हैं दुनिया से लेते हैं और घूमते मस्त हमेशा रहते हैं दो बात कही दो बात सुनी कुछ हसे और फिर कुछ रोए चकर सुख दुख के घूटों को हम एक भाफ से पिये चले तो वही हैं कि ये जो दिवाने होते हैं ये लोगों के बातों के जरीए दुख सुख बाटते हैं और सुख और दुख दोनों को गूट चकर और मजा ले कर भीते हैं मतलब यही है कि सबसे बाते करते हैं हसते हैं रोते हैं चाहे दुख हो चाहे सुख हो हर भाव में वो हर एक तरह से खुशी धूड लेते हैं और हर भाव को वो अपने साथ ले करके चलते हैं जो खुश होते हैं तो बहुत जादा अपनी खुशिया नहीं जारते दुखी होते हैं तो हर समय दुख में नहीं बैठे रहते हैं वो हर आगे कहते हैं कि दुनिया जैसे लोगों से भरी पड़ी है जिनके दिल और दिमाग तंग होते हैं मतलब पूरी दुनिया ऐसे लोगों से भरी पड़ी है जो जिनके दिमाग दिल हमेशा किसी ना किसी परिशानी में रहते हैं और वो मतलब दुखी रहते हैं प्यार बाटने क मामले में अधिकतर लोग भिकारी ही होते हैं मतलब कोई किसी को खुशी दे देना प्यार बाट देना ये ऐसा लोगों के पास नहीं होता है मतलब जैसे लोग के बस पैसा नहीं होता तो वो बिकारी होते हैं तो दुनिया के जाते लोग प्यार के मामले में बिकारी ही होते हैं लेकिन जो दीवाने होते हैं वो अपना जो प्यार है वो खुल कर दोनों हाटों से हर तरफ लुटाते हुए चलते हैं इसके बावजूद क और प्यार की निशानी हर तरफ फिलाते चले, मगर क्या होता है कि जो दिवाने हैं वो लोगों में प्यार की बावना भर नहीं पाते हैं, बहुत कोश्चिव के बाद भी क्यों की दुनिया जो है वो एक तरह के से तंग होती है, तंग का मतलब है वो अक्सेप्टर नहीं नहीं जाती है खुशी को अपने दुखों में ही खुश होती है इस तरीके की बाते हैं पर की गई है और इस वाज से दिवाने जो है थोड़ा से तो परिशान होते हैं मगर फिर आगे निकल जाते हैं अब अपना और पराया क्या आबाद रहे रुकने वाले हम स्वेम बधे थे और स्वेम हम अपने बंधन तोड़ चले इस लाइन से हैं इसमें कहते हैं पुएट कहना चाते हैं कि जब कोई दिवाना किसी स्थान या पड़ाफ से आगे निकल पड़ता है तो वे अपने सारे ब मतलब नहीं रह जाता दिवाने यह भी मानते हैं कि जो लोग दुनियादानी के यहीं भी मतलब उनका मोटी फामेशा यहीं रहता है कि दुनिया जो है वह खुश रहे खुश्यां बाटती चले और पुरी दुनिया खुशी में ही डूबी रहे और वह एपना काम गर के आगे निकल जाते हैं दिवाने तो देखिए इस कविता में जो है ना मस्त मौला बेफिकरी खुशी का सभाव दिखाया गया है मस्त मौला सभाव का जो परसन होता है वो हर जगे खुशियां फैलाता है हर रूप में वो प्रसनिता देता है लोगों की आखों से आसू निकालता है और उनको खुशियां भर देता है और वो कुशियादे संसार को दे कर जाता है और संसार से यादे लेकर भी वो चलता है सुख दुख को वो एक ही भाव समझ कर सुईकार करता है और कवी संसारिक नहीं हैं वे दिवाने हैं मतलब कवी जो है वो दिवानों की तरह ही है और संसार की जो दुनिया है जो संसारिक बंदरों में लोग बंदे हुए उनको भी वो चाते हैं वो खुश रहे और जो दिवाने की तरह जो दुनिया में दिवाने हैं वो खुशियां बाटते रहें तो ये जो काविता है वो लिखी है भगवती चरण वर्माने बहुत ही प्यारी सी पोयम है याद रखिएगा